Hello guys, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम नवरात्रि उत्सव के लिए कुछ इस तरह का पोस्टर बनाना सीखेंगे। अगर आप भी इस तरह का पोस्टर बनाना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। वीडियो देखने के बाद आप भी बहुत आसानी से इस तरह का पोस्टर बना सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप मेरे काम से होते हैं इम्प्रेस तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को कर लीजिए प्रेस। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी टाइम वेस्ट। दोस्तों, इस पोस्टर को बनाने के लिए मैंने जो भी बैकग्राउंड इमेजेस, पीएनजी इमेजेस का यूज़ किया है, उन सारे मटेरियल का लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसमें जो पासवर्ड लगा हुआ है वो पासवर्ड आपको इसी वीडियो में दो जगह पे देखने को मिलेगा। तो आपको वीडियो को पूरा ध्यान से बिना स्किप किए एंड तक देखना है, तभी आपको पासवर्ड मिल पाएगा। नहीं तो आप कमेंट करोगे कि हमें पासवर्ड मिला ही नहीं या फिर पासवर्ड गलत है। तो आपको वीडियो को पूरा ध्यान से बिना स्किप किए एंड तक देखना है। दोस्तों, इस पोस्टर का PLP फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे बिल्कुल फ्री में बिना किसी पासवर्ड के मिल जाएगा। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और दोस्तों, इस पोस्टर को बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है पिक्सल लैब। हो सकता है आपके फ़ोन में पहले से इंस्टॉल हो। अगर आपके फ़ोन में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं और इस एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। मेरे फ़ोन में ये एप्लीकेशन ऑलरेडी इंस्टॉल है, तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। पिक्सल लैब एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पे आपको न्यू टेक्स्ट लिखा हुआ मिलेगा। इसको डिलीट करने के लिए ऊपर लेफ्ट कॉर्नर पे डिलीट का एक बटन मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ ओके पे क्लिक करके इसको डिलीट कर दीजिए। उसके बाद आपको ऊपर राइट कॉर्नर पे थ्री डॉट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पहले ही नंबर पे एक ऑप्शन आता है यूज़ इमेज फ्रॉम गैलरी, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से ये वाला बैकग्राउंड इमेज सेलेक्ट कीजिए और ओके कर दीजिए। उसके बाद आपको ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है और फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद आपको यहाँ से माँ दुर्गा का पीएनजी लेना है। इसको हम इस तरह से क्रॉप कर देंगे, देन आपको ओके करना है और यहाँ राइट साइड में जो मोटा सा बिंदु आता है इस पर टैप करके आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं इस तरीके से और इसको हम इस साइड में एडजस्ट कर देंगे। उसके बाद आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है। फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद आपको यहाँ से ये वाला पीएनजी लेना है, ओके करना है। यहाँ पे जो राइट साइड में मोटा सा बिंदु आता है इस पर टैप करके आप इसको भी जूम कर दीजिए और जूम करने के बाद यहाँ पे हम इसे एडजस्ट कर देंगे। तो चलिए इसे भी मैं एडजस्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है। फ्रॉम गैलरी में जाने के बाद आपको यहाँ से ये वाला टेक्स्ट पीएनजी लेना है, ओके करना है, इसको भी जूम करके आपको इस साइड एडजस्ट कर देना है। उसके बाद आपको फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है और यहाँ से आपको ये वाला टेक्स्ट पीएनजी लेना है और इसको भी जूम करके इस साइड यहाँ पे लगा देना है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने इसे भी एडजस्ट कर दिया है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करना है, फ्रॉम गैलरी में जाना है और आपको यहाँ से अपना खुद का फ़ोटो का पीएनजी लेना है। उस पर मैंने नीचे नाम भी लगा के रखा है, आप चाहे तो टेक्स्ट भी लिख सकते हैं। तो ये दोनों मैंने एक साथ करके रखा हुआ है, तो इसको भी हम जूम करके इस साइड यहाँ पे लगा देंगे इस तरीके से। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा पोस्टर बन के रेडी हो चुका है। कुछ इस तरह का हमारा पोस्टर बना है। अब इस पोस्टर को सेव करने के लिए आपको ऊपर में शेयर का एक बटन मिलता है, इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आता है डिफ़ॉल्ट का, इस पर क्लिक कीजिए, अल्ट्रा को सिलेक्ट कीजिए और सेव टू गैलरी कर दीजिए। इससे होगा ये कि आपका जो ये पोस्टर बना है वो अल्ट्रा एचडी क्वालिटी में आपकी गैलरी में सेव होगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, COMMENT कीजिए, SHARE कीजिए और इसी तरह के वीडियोज़ को पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपसे फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care, good bye and tata दोस्तों। Thank you.